ठीक है, अभी मतलब जल्दबाजी नहीं करना है जीवन में। जल्दबाजी से फिर क्या होता है ये बताइए। किसी भी, देखिए जब आप बड़ी इमारत बनाते हैं ना, जितनी बड़ी इमारत होगी, जितनी ऊंची इमारत होगी, उस इमारत की नींव उतनी ही ज़्यादा मजबूत होगी। आईएएस की तैयारी या फिर आईएएस का एग्ज़ाम क्वालिफाई करना एक बड़ी इमारत बनाना है, है ना। आपके गांव में मुश्किल से कोई शायद हो भी ना, ये भी पॉसिबल है। गांव क्या ज़िले में भी शायद कोई ना हो, ऐसा भी संभव हो सकता है। तो आप उस ज़िले में, उस क्षेत्र में एक विशेष कार्य में, विशेष मिशन में लगे हुए हैं, या फिर छोड़िए आप उस चीज़ को, आप हटाइए, आप अपने जीवन के उत्थान में एक ऐसी नींव रख रहे हैं जहाँ पर, तो इसमें समय लगता है। कोई भी हम बड़ा आधारभूत कार्य करेंगे उसमें समय लगेगा ना। जल्दबाजी किसी चीज़ को कि जल्दबाजी से काम थोड़ा ना होता है, जल्दबाजी में एक्सीडेंट होते हैं। इसीलिए आईएएस की तैयारी में जो बच्चे आते हैं ना, उनके साथ दिक्कत ये होती है कि वो बस आते ही लगता है कि बस सिलेक्शन हो जाए मेरा, मैं बहुत लेट तो नहीं हो गई, बहुत जल्दबाजी, मतलब ये, ये हर एक स्टूडेंट की कहानी है। जैसे ही आप तैयारी करने आए, दो तीन चार पाँच महीने बाद आप बिल्कुल ये लगता है कि अरे बस मैं बहुत लेट हो गया, ये हो गया। अभी कुछ लेट नहीं हो, बहुत टाइम है आप लोगों के पास, सफिशिएंट टाइम है, है ना। जल्दबाजी के चक्कर में बच्चे फिर तीस पार भी कर जाते हैं, क्योंकि वो क्या करते हैं, जल्दी जल्दी एग्जाम देने लग जाते हैं। पहले तैयारी, जल्दबाजी नहीं। जल्दबाजी इस एग्जाम शॉर्टकट नहीं है इसका। देखिए सफलता का कोई शॉर्टकट नहीं है जीवन में। यदि आपको कल के दिन बहुत सारी चीज़ें हो सकती है, आपके मल्टीपल टारगेट्स हो सकते हैं, तो जो भी टारगेट आप चुनेंगे उसके लिए एक लंबा सफ़र तय करना पड़ेगा, तब आपका लक्ष्य पूरा होगा। यदि आप चाहें कि पैसा आपको तुरंत मिल जाए, आकस्मिक मिल जाए, कभी कोई शॉर्टकट नहीं होता। यदि आप पैसा जल्दी कमा रहे हैं तो इसका मतलब वो कोई एक दूसरा आप माध्यम, नंबर दो का माध्यम आप चुन रहे हैं, जिसका अंत बहुत बुरा है, उसका परिणाम बुरा है। एक दिन में कुछ नहीं हो जाता। बच्चा पैदा होते ही नहीं दौड़ने लग जाता है। कोई बच्चा पैदा होते ही दौड़ने लग जाता है क्या? नहीं दौड़ने लग जाता ना। उसको एक समय चाहिए, प्रोसीजर चाहिए। माँ के पेट में भी नौ महीने बच्चे को स्वरूप लेने में लग जाते हैं, एक कोशिका एक सेल से बच्चा बनता है। तो वैसे ये तैयारी का वो है, आप आराम से करिए। अभी इत्मीनान सभी दिमाग से हटा दीजिए, दिमाग से हटा दीजिए। घर वालों को भी बोल दीजिए कोई एग्जाम अभी नहीं देना आपको जल्दी, कोई जल्दबाजी नहीं पड़ी हुई है कि आप बी बाईस में देंगे, तेईस में देंगे, चौबीस में देंगे, पच्चीस में देंगे, कोई तनाव मत लीजिए। पहले तैयारी, तनाव सिर्फ एक चीज का कि तैयारी मेरी सबसे घातक हो, सबसे खतरनाक हो। हर सब्जेक्ट में एक आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस रहे। आप एनसीईआरटी बुक्स को आपके बिल्कुल जबरदस्त सब्जेक्ट वाइज आप पूरा पढ़ चुके हो, एडवांस बुक भी आप पढ़ चुके हो, क्लासेस में जैसे अब आप लोगों को देखो कितना सिस्टमेटिक चल रहा है आप लोगों का, यदि आप इसे फॉलो कर रहे हैं तो, और कितनी गति से चल रहे हैं। एक दिन में तीन क्लास तो ले ही रहे हो, इससे ज़्यादा गति क्या हो सकती है। और मेरा सिर्फ इतना ही कहना है कि घर जाके सिर्फ बुक पढ़ना है, सिर्फ बुक, सिर्फ बुक पढ़ना। ऑनलाइन में कुछ बच्चे इतने गजब हैं, मतलब आप, मैं समझिए बहुत इंस्पायर होता हूँ उनसे। एक तो रेगुलरिटी उनकी, आप लोगों की भी रेगुलरिटी बढ़िया है, कंटिन्यूअस हो, बहुत बड़ी उप-, उपलब्धि है ये कि आप रेगुलर कंटिन्यूअस तैयारी कर रहे हो। और ऑनलाइन में कुछ बच्चे इतने अच्छे हैं, बच्चों की संख्या तो बहुत है ऑनलाइन में, बहुत बड़ी भीड़ है, पर उनमें से कुछ ही हैं लगभग, मैं सम-, मैं आपको टोटल बता रहा हूँ, टोटल होंगे संस्था में जो पेड का बैचेज में है, पेड बैचेज में टोटल बच्चों की संख्या है लगभग पंद्रह हज़ार के आसपास, जिसमें सब इंक्लूड मैं कर लेता हूँ, IAS के भी हैं, PCS के भी हैं इस साल के, ठीक है, ये हर एक साल का अलग-अलग डेटा है। पंद्रह हज़ार बच्चों में हार्डली लगभग लगभग पाँच सौ के आसपास बच्चे ऐसे हैं जो बहुत गजब है, बहुत गजब मतलब कि वो हर चीज़ में प्रॉपर एक्टिव हैं, और वो आज से नहीं है, उनमें से कुछ बच्चे पुराने भी हैं, लगे हुए बिल्कुल कंटेंट, जो भी चीज़ें हो रही हैं, जो भी चीज़ें, क्योंकि यहाँ पे देखो एक रेगुलर चीज़ें, कंटेंट भी अपडेट हो रहा है, सब कुछ हो रहा है, उसको प्रॉपर करना, टाइम टू टाइम पे यहाँ पे मिलने भी आते हैं, आंसर राइटिंग भी करवाते हैं, वो भी चेक करवाते हैं, हर एक चीज़ को लेकर के चलते हैं, कोई किसी तरीके का उनका कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं है। यदि ये चीज़ बस लेकर चलिए, सिलेक्शन हो के रहेगा। इसलिए ना तो जल्दबाजी करनी है, ना तो टेंशन में आना, ना तो तनाव में आना। चयन बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, चयन बहुत छोटी चीज़ है। चयन के पीछे मत भागिए, चयन आपके पीछे भागेगा, बस आप उसकी योग्यता धारण करिए। बिना सिलेबस पढ़े फॉर्म भर दिया, एग्जाम दे दिया, कहाँ सिलेक्शन हो जाएगा भाई? कौन सिलेक्शन दे देगा आपको, ये बताओ कौन सिलेक्शन दे देगा? और फिर पेपर में कोई ऐसा थोड़ा ना है कि मंगल ग्रह से पूछा जा रहा है, पेपर में वही इतिहास आ रही है, वही भूगोल आ रहा है, वही राजव्यवस्था आ रही है। एक शार्पनेस चाहिए आपको क्वेश्चन को समझने का, उनको लिखने का। अब आंसर राइटिंग से आपको पता चलेगा आइडली कहाँ कहाँ पे गलतियां कर रहे हो, है ना। आंसर राइटिंग से ग्रुप भी आपको मिल गया जिसमें मल्टीपल लोग आंसर राइटिंग कर रहे हैं, एक दूसरे की कॉपियां देख सकते हो। तो जब तक आपको अपनी कमियां, खामियां, गलतियां, और ये दोहराना नहीं है, बस इनमें सुधार, इंप्रूवमेंट बहुत जरूरी है। जैसे अब आज मुझे आपकी कॉपी देख के अच्छा लगा, पहले की मैं जो कॉपियां देख रहा हूँ, आज की कॉपी बहुत इंप्रूवमेंट है, बहुत अच्छा लगा कि हाँ चलो ठीक है, बेटर है, कम से कम ये यही दिशा यही दशा बना के चलनी है। आपकी कॉपी तो बेटर है ही है चीज़ों को लेकर के। धीरे धीरे समय के साथ आप आओगे, इंप्रूवमेंट में भी आओगे, और फिर देखना कहाँ पहुँचते हो। ठीक है, सिलेक्शन निकलेगा, बस सिलेक्शन के लिए ना तो जल्दबाजी करनी है, पाठ्यक्रम पूरा तैयार करना है और इत्मीनान से पेपर देना है। दबाव, अनावश्यक तनाव नहीं होना चाहिए, कोई दबाव तनाव मत रखिए, कोई इमोशनली फूल मत बनिए। घर वालों को ये करना है, घर वालों को करना है, घर वाले सब सक्षम है, सब कर लेंगे। अभी पिताजी की जिम्मेदारी, आपकी जिम्मेदारी तब पैदा होगी जब आपकी शादी हो जाएगी, आपका विवाह हो जाएगा। और यदि विवाह हो भी गया है तो भी तनाव लेकर के ये एग्जाम नहीं क्वालिफाई होगा। अभी पहले आप अपने, अपने निर्माण में लगे हुए हैं ना, पहले स्वनिर्माण करिए, तब तो राष्ट्र निर्माण करेंगे, तब तो समाज निर्माण करेंगे, तब तो घर का निर्माण करेंगे। आप क्या पहले अपना निर्माण नहीं कर रहे हैं, घर का निर्माण पहले।
है ना? पिताजी को आप खिलाते हुए नहीं आए हैं, पिताजी ने आपको बड़ा किया है, उन्होंने आपको खिलाया है, तो इसलिए पिताजी की टेंशन लेना छोड़ दीजिए। बस इतनी है कि ईमानदारी बरतिए, वो यदि पैसा दे रहे हैं दुरुपयोग नहीं होना चाहिए कि आप पैसे का दुरुपयोग कर रहे हैं, है ना। आराम से जो है आ रही हैं बोतलें खुल रही हैं और उनसे चल रहा है, वो सब चीज़ों से बचना है। मूवी देख रहे हैं, यहाँ पे पड़े हुए हैं, बहुत सारे लोग दिल्ली में तो आके पड़े ही हुए हैं। तैयारी के नाम पे एक तरीके से अफवाह है वो मार्केट में। और मैं आपको बताता हूँ, मैं ऐसे इतने बच्चों को जानता हूँ, प्रीलिम्स का रिजल्ट आएगा, मेरा हो गया, मेरा हो गया, मेरा हो गया, मेंस के टाइम में वो गायब हो जाएंगे। मेंस का रिजल्ट आएगा, मेरा हो गया, हो गया, हो गया, उनसे बोलो इंटरव्यू कहाँ है आपके, कुछ नहीं बताएंगे। मतलब बताइए कितने बड़े लेवल की धूल झोंक रहे हैं, किसके ऊपर, अपने खुद के लिए धूल झोंक रहे हैं। ऐसी भी अफवाहों से बचना है। कभी भी ये काम मत करिएगा कि आप कभी किसी को झूठ बोलें, नहीं तो अपनी नज़रों में नज़रें क्या मिलाएंगे। हुआ तो कुछ ना, जब यदि हो वो भी बताना नहीं है, जब रिजल्ट आएगा सबको पता चल जाएगा। इसलिए गंभीरता, इस एग्जाम की तीन चार चीज़ें, निरंतरता, गंभीरता, संयम और अनुशासन, इन चीज़ों को अपने अंदर धारण करिए और बिल्कुल लगातार लगे रहिए, ईमानदारी से लगे रहिए अपने पाठ्यक्रम को समाप्त करने में। आपका सिलेक्शन होके रहेगा, आपको कोई नहीं रोक पाएगा, ये मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूँ। ठीक है, चलो, क्या टॉपिक था आपका?